और तनाव की वजह से बहुत लोग मुझसे कहते हैं हम नशा करने लग गए। तो नशा कोई समाधान नहीं है, नशा एक तरह की बेहोशी है। तो उसमें होश भूल जाता है, उसे लगता है मैं टेंशन फ्री हो गया, लेकिन जैसे ही नशे का असर खत्म होगा तो फिर टेंशन में आ जाएगा। तो हमारे भारतीय ऋषि मुनियों ने पूरी मानव जाति को, पूरे संसार को ऐसा अवदान दिया कि हम किसी भी परिस्थिति में शांत रह सकते हैं, टेंशन फ्री रह सकते हैं। क्योंकि तनाव होगा तो नेगेटिव एनर्जियां बढ़ेगी,
बढ़ेगी।
और नेगेटिव एनर्जी के बंधन में व्यक्ति इतना फंसता जा रहा है, इतना फंसता जा रहा है, मिनट मिनट में इतने गंदे विचार, पल पल में पता नहीं क्या क्या गंदी सोच विकसित होती जा रही है, जिस वजह से उसका व्यक्ति धर्म भ्रष्ट हो रहा है, चरित्र भ्रष्ट हो रहा है, मूल्यों में जीना नहीं चाहता, यानी इंसान की इंसानियत खो रही है।
जी।
तो हमारे भारतीय ऋषि मुनियों ने दो रास्ते बताए।
जी।
नेगेटिव एनर्जी को खत्म करने के लिए अगर कोई रास्ता है तो पहला रास्ता है मेडिटेशन, ध्यान। दूसरा रास्ता है पूजा पाठ, भक्ति, नाम स्मरण। तो बहुत लोग मिलते हैं कि पूजा पाठ में भी मन स्थिर नहीं हो रहा है, मन की चंचलता खत्म नहीं हो रही है। तो मैंने इतने वर्षों में लगातार ध्यान की साधना में ये पाया कि अगर तुरंत समाधान चाहिए, तुरंत शांति चाहिए, तुरंत आनंद चाहिए और स्थायी समाधान चाहिए, लॉन्ग लाइफ तक हम stressfree रह सके, उन सब समस्याओं का समाधान है मेडिटेशन, ध्यान।